Assalamualaikum Last time तक हमने cracking कर लिये था Cracking में हमने कहा था Gasoline हमारे पास असल होती है Gasoline होता गया फार्मन जरो गोर कीजिएगा Gasoline यह वरी चीज है मैं यहीं भी लिख लेता क्योंकि यह reaction भी हमें लिखना बढ़ेगा Gasoline यह वरी चीज होती है CH3, CH2, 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 CH2 यहीं आठ कार्बन एटम एक दूसरे के साथ जुड़े होगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और यह आठ आठ कार्बन एटम में जो एक दूसरे के साथ जुड़े होगे इसको हम नाम देते हैं Gasoline का और अगर इसका scientific name देखा जाए जो commission हम दे रहे होते हैं इसको कहते है N-Octane N-Octane, Octane जिसके अंदर आठ कार्बन एटम होगी सही है हमारे पास आठ कार्बन एटम वाला compound है और जैस सारे के सारे जेखोंगे यहां पर किस तरह लगे होगे होगे इसको कहते हैं Straight Chain Hydrocarbon क्या कहते हैं स्ट्वेट, Chain Hydrocarbon के सारे के सारे कार्बन और Hydrogen सिर्फ एक लाइन में लगे होगे अगर हम इसको High Temperature पे गरम करते हैं High Temperature and High Pressure अगर यह बली चीज़ देते हैं High Temperature High Pressure पे गरम करते हैं तो यह बली चीज़ चेंज हो जाती है यह Convert हो जाती है Brown Chain Hydrocarbon मतलब किस सरे चेंज होगी यह बली चीज़ इस चीज़ में Convert हो जाएगी CH3, CH, CH3 यहाँ पे एक CH3 लग जाएगा एक CH3 यहाँ पे लग जाएगा और इसके बाद यहाँ पे आगे CH2, CH, CH3 और एक CH3 आपका यहाँ पे लग जाएगा सही है तो यह बली चीज़ हमारे बास बन भी होती है यह आपने याद रखना है यही सेम एक्जेक्ट यही Compound बनाना है आपने कि यहाँ बिल्कुल स्ट्रेट चेंज है सारे के सारे आठ के आठ कार्बन आटम एक ही लाएट में लगे हुए लेकिन यहाँ पर गोर करो कार्बन आठ ही है देख लो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ यहाँ पर हाइडरोजिन किल लो तीन, दो, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, पंदरा, और तीन, अठारा अठारा हाइडरोजिन, यहाँ परगे चाक कार्णों कितने हैं, तीन, चे, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा, और और तीन, पंदरा और तीन, अठारा, मतलब कर्वन, हाइडरोजिन, दोनों, की दोनों, मिगदार सेम है अब यह वो तरीका कार है जिसमें हम किसी straight chain hydrocarbon को convert करते है किसमें branch chain hydrocarbon में इस तरीका कार को हम कहते है reforming के नाम दे होते है reforming और याद़ ज़िए reforming को है न यह past paper में सुर्ट question के तोब पर आता है क्या आता है short question और reforming की definition क्या है इसकी chemical equation इसके advantage क्या है हमने forming करते हैं क्यों है मेरे मक्सद है यह देखो हम यह diesel ही है इस diesel को इस diesel में convert कर रहे है फाइदा क्या होता है फाइदा भी लिखेंगे सरसे पहले definition लिखो इसकी definition क्या बनती है heading देदो definition की definition क्या है मारे पास बिलकुल सिम्पल सी definition है कि अब प्रोसेस यह ऐसा तरीका कार है दा प्रोसेस ऐसा तरीकार इन विच जिसमें straight chain hydrocarbon straight chain hydrocarbon जिसमें straight chain hydrocarbon को convert कर रहे है hydrocarbon is converted into is converted into इसका हम बदल देते है converted into branch chain hydrocarbon branch chain hydrocarbon hydro carbon और इसका हम नाम दे रहे हैं at high temperature यहावचे temperature देते है high temperature in the absence of in the absence ग्यार मुझूद की में in the absence of oxygen या air कार लो oxygen यहाँ पिर air इसका हम नाम देते हैं is called is called reforming इस प्रोसेस का नाम देते हैं reforming का नाम दे रहे होते हैं अब यहाँ पर गोर करो यहाँ जो मैंने बात लिखी एक यहाँ बात लिखी एक यहाँ बात in the absence of oxygen या air अच्छा अब जब हम डीजल को इस डीजल में convert कर रहे होते हैं इस डीजल को इस डीजल में convert करते हैं तो हम हवा की गयर मजूदगी में ही यह काम क्यों कर रहे होते हैं इसकी reason क्या है उब बन दे यह पुछ लेगा हमने यहाँ लिखा जी in the absence of oxygen इसा ही क्यों है अगर प्राइजन्स में करेंगे क्या यह प्रॉसस नहीं होगा अगर प्राइजन्स में करते हैं याद रखे यह प्रॉसस कभी भी नहीं होगा क्यों नहीं होगा देखो आपके पास डीजल है क्या है डीसल है और इसको आपने high temperature पे गरम करना है कै क्या करने है इसको high temperature पे गरम करना है जग अगर इसको oxygen में नहीं होगा ठी, काप बनाग मननने कि डालीा फिखते है तो सेम काम यहां पर होगा क्या होगा अगर ऑक्सिजन की मुझूदगी में इसको रिफॉम करने कुश्च करते हो तो यह रिफॉम नहीं होगा डारेक्ट आग लग जाएगे इसलिए हम मेंशा जोगी काम करते हैं वह इंद एक्सिजन की हाइली फ्ली में होते हैं इनको असानी से आग लग जाती है डीजल हो गया इनको बड़ी जल्दी आग लगती है पर सी बात आपने सिंपल से जेन बिठा ले नहीं है तो इसके निचे हमारे पास आजाए यह कैमिक 2-4 ट्राइमिथाइल पैंटेन सही है तो यह इसका नाम है 2-4 ट्राइमिथाइल पैंटेन आप लेको अगर इसकी नंबरिंग देते हैं 1-2-3-4-5 यह जो हमारे पास है न ग्रूप यह आपने नंबरिंग नहीं देनी जाद रखे हैं यह सिर्फ नाम देने का त्रिकार बता ग्रूप है यह क्या है मिथाल गूप है दूसरी पॉजीशन पे दो मिथाइल लगा हुआ है मैं इस लिए 2-2 फ150 प्रके कित्रे में गूप लगे हैं 3 तीन प्रेट चेंग में पांच कारपले अटमारे विए क्या होता है अब रिफार्मिंग का एडवांटेज क्य advantage सब्च यह reforming हम इसलिए का कर रहे होते हैं ताकि octane number इंप्रोव हो जाए अब octane number के यह अधी ही देखते हैं सही है it improve it improve the octane number यह octane number को इंप्रोव कर देता है अब octane number याद रखेगा octane number is directly proportional to Octane नमबर जो होता है यह directly proportion होता है efficiency of fuel के efficiency of fuel अगर किसी diesel का यह पेट्रोल का Octane number high होता है वो अच्छा fuel है अगर उसका Octane number low होता है तो वो घटिया fuel है अगर किसी में सारी के सारी यह वाल चीज़ पाई जाती है अगर किसी में सारी के सारी यह वाला डिजल है तो उसका Octane number होता है वो सबसे best diesel जोता हो यह वाला है सबसे best कौन सा है यह वाला डिजल है तो यहां मैं यह बात लिखे देता हूं The Octane number The Octane Number of N Octane N Octane Is Zero हमने इसको Zero Octane number दिया हुआ है जब किसको क्या नहीं दिया हुआ है Octane number So The Octane number The Octane number of 2 to 4 2 to 4 Trimethyl Trimethyl Pantane Is 100 100 तो इसका क्या हुआ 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 है अब नौकिंग को Reduce करने के लिए उस अवास को कम करने के लिए हम रीफॉमिंग कर रहे हुआ है पेट्रॉल की य डीजल की डीजल की डीजल की क्या करता है कम करने के लिए हम झाल कि겠습니다 हम एक लमशन कर दते हैं हाई कर देते जैसे या पड़किन ढाई होगा फ्यूल जोगा डिजल जोगा वह इत्प की कौैलिटिय के मैं जाओ याद रखेगा यह जो ऑक्टेन नमबर हाई वाला फियूल आप एरो प्लैन के लिए उसके पैसे जो नॉर्मल डीजल अगर एक सो चाली सुर्वाई ना भी एक सो चाली सुर्वाइब उसकी कीमत अलमस्याइब होगी अगर आपक या गाड़ी कोई कि भी उस डीजल से इस डीजल जो हमारें नॉर्मल है उसे 20 किलो मेटर कर दिए यह डाल वाकद 25 किलो मेटर करेगी एवरेज बढ़ जाती है इसे हम क्या कर रहे हो आप रीटिज क्या है it reduce it reduce the knocking ये क्या कर देता है knocking को reduce कर देता है knocking या उती ही यchen पैदा और रही है थी engine में से उस sound को कम करने के लिए हम क्या करवा रहे हो तो इसकी reforming करवा रहे होते है सभी बच्चे ये simple simple बात य्याद रखनी है कि हमारे पास reforming है definition क्या है इसका chemical reaction क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है इसको प्रोपर में नोट कर ली जीगा तो यही हमारे पास आज की लेक्शन थैंक्स फो वच्रिंग अल्ला पेज